नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। जब मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, पीपीटी जब बना रहा था, उस समय कुछ कमेंट मुझे देखने को मिले थे। कुछ कमेंट्स ऐसे थे जो कि दो पक्ष के अंदर बटे हुए हैं। एक पक्ष ये कह रहा है कि ये जो कुछ भी हो रहा है वो बड़ा अच्छा है, गंदगी को साफ करना जरूरी है और इसके लिए बहुत सख्त कार्रवाई करना भी जरूरी होता है, और ऐसा करने वाला जो इंसान है वो बहुत ही जिंदा दिल और बहुत ही जो है मजबूत इंसान होना चाहिए। वहीं पर दूसरा पक्ष ये कह रहा है जो कि कहता है कि अब भारत उस रास्ते पर निकल चुका है जो कि डिक्टेटरशिप का रास्ता है। अभी वर्तमान के अंदर जो पार्टी काम कर रही है बीजेपी, वो वाकई में ये चाहती है कि हम तमाम दूसरी पार्टी को खत्म कर दें। और ये भी सवाल उन कमेंट बॉक्स के अंदर थे कि क्या अब मोदी पुतिन के रास्ते पर निकल चुके हैं। तो दोनों पक्ष मैंने आप लोगों को बताए हैं। आपकी क्या राय है? क्योंकि आप भी इस लोकतांत्रिक देश का एक हिस्सा हैं, डेमोक्रेटी का एक हिस्सा हैं, आप लोग भी इलेक्शंस के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, इसीलिए आपका निर्णय बहुत अच्छा और बहुत बेहतरीन होना चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। हाल ही के अंदर मफलर वाले बाबा Arvind Kejriwal साहब जो है इनको अरेस्ट कर लिया गया है। कुछ समय ही जब मैं इस लेक्चर को रिकॉर्ड कर रहा हूं। अरेस्ट क्यों किया गया है, क्या इसके पीछे रीजन है, मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं। 2021 के अंदर लीकर की पॉलिसीज कुछ लाई गई थी दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा, उसके अंदर कुछ चेंजेस किए थे और बाद में उस पॉलिसी को चेंज भी कर दिया गया था। सेंट्रल गवर्नमेंट को यह लगता था कि कहीं ना कहीं उनके रेवेन्यू के अंदर वो नुकसान हो रहा है, और फिर जो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनके द्वारा भी ये कहा गया था कि इसकी जांच जो है वो सीबीआई के द्वारा की जानी चाहिए। मैंने थोड़ा सा ब्रीफ कर दिया है। तो ये इस केस की शुरुआत होती है दिल्ली के अंदर लीकर पॉलिसीज को लेकर, जिसको दिल्ली गवर्नमेंट ने ही बनाया था, लेकिन कहीं ना कहीं केंद्र सरकार इससे बहुत नाराज थी। इसका जब सीबीआई जांच करती है तो अब रिसेंटली ये सामने निकल कर आया है कि कहीं ना कहीं Arvind Kejriwal जो कि दिल्ली के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने इसमें मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो की है। क्या होती है मनी लॉन्ड्रिंग, अग्रिम जमानत क्या होती है, और क्या वाकई में Arvind Kejriwal को अब अग्रिम जमानत नहीं मिलेगी? ये सवाल, तमाम प्रश्न जो है वो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आप लोग हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जुड़ सकते हैं। ये कोर्स आपको वो ऊंचाइयां देगा, आपके will power, आपका कंसंट्रेशन, फोकस, क्लियर थिंकिंग, आपका जजमेंट बहुत जबरदस्त हो जाएगा। चैलेंज कूपन कोड यूज कीजिएगा और अभी जो है वो होली की सेल भी चल रही है। आप लोग जरूर इस कोर्स के साथ में जुड़िए। 75 टेक्निक्स मैंने आप लोग को बताई है कि कैसे आप लोग किसी एडिक्शन से बाहर निकल सकते हैं और खास तौर पर पोर्नोग्राफी का एडिक्शन। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। सबसे पहले Arvind Kejriwal को जिस एक्ट के थ्रू जेल में डाला गया है, वो है prevention of money laundering act, जो कि 2002 के अंदर आया था और 1 जुलाई 2005 को इसको लागू भी कर दिया गया था। तो 1 जुलाई 2005 को इसको लागू किया गया। इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि जो भी मनी लॉन्ड्रिंग होती है, मतलब ब्लैक मनी जिसको व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने के लिए हमेशा एक व्यक्ति तैयार रहता है कि मैं कैसे अपनी ब्लैक मनी को व्हाइट के अंदर कन्वर्ट कर दूँ, और ये ब्लैक मनी जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के तहत ही इकट्ठी की गई है। मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर सरकार को बिना किसी टैक्स के जो पैसा इकट्ठा किया जाता है उसको हम लोग मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर काउंट करते हैं, जो पैसा सरकार की नजर से छिपाकर रखा गया है। सबसे हम लोग देखते हैं पहले कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग, मतलब जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है इसको कहीं ना कहीं रोका जाए। दूसरा ये है कि जो भी चैनलाइज तरीके से मनी को इलीगल तरीके से एक्टिविटीज के अंदर या Economic क्राइम्स के अंदर यूज लिया जा रहा है, वहाँ पर उसका कॉम्बैट किया जाए, रोका जाए उसको। जो भी संपत्तियाँ होती हैं, यानी कि providing for the confiscation of property derived from और इन्वॉल्विंग इन मनी लॉन्ड्रिंग, जो भी संपत्तियाँ होती है उनको भी जब्त करना जो कि मनी लॉन्ड्रिंग के तहत खरीदी गई हैं। Providing for any other matters connected with the incidental to the act of money laundering, इसके अलावा जो भी कोई कंसर्न जुड़ा हुआ है उसके तहत मनी लॉन्ड्रिंग के तहत कोई कार्रवाई जो है वो करना इस एक्ट के अंतर्गत आता है। और वो कार्रवाई क्या होती है वो हम लोग देखते हैं। इस पूरे के पूरे ऑफेंस को हम लोग तीन पार्ट के अंदर डिवाइड कर सकते हैं अंडर पीएलएमए। पहला पार्ट तो ये कहता है कि जितने भी एक्ट हैं, जैसे हम लोग काउंट करें अंडर एक्ट जो कि इंडियन पिनल कोड है, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट है, narcotics drugs and psychotropic substance act है, antiquities and art treasury act है, ट्रेडमार्क का एक्ट है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, कॉपीराइट का एक्ट है, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी एक्ट है। इसके तहत अगर आपने कोई भी गुनाह किया है तो फिर आपको सजा दी जाती है। लेकिन अगर मान लीजिए ये तो पार्ट ए के अंदर है, पार्ट बी में हम लोग उनको काउंट करेंगे जिन्होंने ये, इनका मतलब ये जो एक्ट है इनका उल्लंघन किया है और उनकी रकम जो है वो एक करोड़ से अधिक है, उसको हम लोग पार्ट बी में काउंट करेंगे। पार्ट सी जो है वो कहता है इंक्लूड्स ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स। जैसे कई बार मान लीजिए कि आप लोग तस्करी कर रहे हैं तो वो क्या है, ट्रांस बॉर्डर्स है, आउट ऑफ इंडिया, इंडिया से बाहर या फिर इंडिया के अंदर आप लोग लेकर आ रहे हैं तो वो पार्ट सी में काउंट होगा। तो हम लोग इस पूरे के पूरे एक्ट को तीन पार्ट के अंदर काउंट कर सकते हैं। और अगर हम लोग देखें कि Arvind Kejriwal को किसमें रखा गया है तो पार्ट बी के अंदर रखा गया है, ठीक है। पेनल्टीज अंडर पीएमएलए, मतलब क्या पेनल्टीज लगती है। सबसे पहले कि जो भी प्रॉपर्टी इकट्ठा की है उस व्यक्ति ने उसको सीज कर देते हैं, फ्रीज कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद में वो जो व्यक्ति है उसको मिनिमम तीन साल की सजा मिलती है और मैक्सिमम सात साल की सजा उसको मिल सकती है और साथ में फाइन भी उसको लगता है। ओके, अगर उसने मनी लॉन्ड्रिंग की है। दूसरा, if the crimes of money laundering is involving with the narcotics drugs and psychotropic substance act 1985, अगर वो इसका भी दोषी है तो उस व्यक्ति को 10 साल की सजा मिलेगी और इसके साथ में फाइन भी जो है वो उसके ऊपर लगेगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग Arvind Kejriwal के लिए देखें तो ये पहला और दूसरा ये दोनों जो है वो उनके ऊपर लागू होते हैं। तो हो सकता है कि उनको तीन से सात साल की सजा मिले, फाइन लगे, उनकी प्रॉपर्टी जितना भी है उसको सीज कर दिया जाए। तो हम लोग Arvind Kejriwal जो हैं उनको इस कैटेगरी के अंदर रख सकते हैं। साथ ही के अंदर क्या अब Arvind Kejriwal को अग्रिम जमानत मिल सकती है? अग्रिम जमानत होती क्या है पहले वो सुनिए। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे ऊपर कोई चार्जेस लग सकते हैं और पुलिस मुझे अरेस्ट करने के लिए आ सकती है, तो मैं ऑलरेडी क्या है कि अपनी जो जमानत है उसको दाखिल कर दूँगा और जो भी प्रोसेस है उसको ऑलरेडी मैं कंप्लीट कर दूँगा। इसको हम लोग कहते हैं अग्रिम जमानत। लेकिन ये जो एक्ट है जिसके तहत इनको अरेस्ट किया गया है उसमें कोई अग्रिम जमानत का प्रावधान ही नहीं है। तो इसका एक सेक्शन है, सेक्शन 45, इसमें आरोपी की जमानत के दो कठोर शर्तें हैं। पहली है कि पीएमएलए के तहत सारे अपराध संज्ञेय और गैर जमानती होते हैं, इसके अंदर कोई भी जमानत नहीं होती है, पहली बात। तो हाँ, यहाँ से यह क्लियर होता है कि Arvind Kejriwal को जमानत नहीं मिलेगी। दूसरी बात, इस कानून में अग्रिम जमानत का प्रावधान ही नहीं है, यानी कि गैर जमानती तो है ही, जमानत तो होगी नहीं, लेकिन अग्रिम जमानत जो है उसका भी प्रावधान नहीं है। तो किसी भी तरीके से जमानत नहीं हो सकती है। अरेस्ट हो चुके हैं तो हो गए हैं। अब अगर सुप्रीम कोर्ट में मामला जाता है, वहाँ पर जाकर बरी हो जाते हैं तो फिर बात दूसरी है। दूसरा यह है कि इसके लिए जो जाँच एजेंसी है वो है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है उनके द्वारा पीएमएलए कानून के तहत कुछ शर्तों के साथ बिना वारंट के, बिना किसी वारंट के आरोपी के परिसरों, मतलब जो भी उसका घर है जहाँ पर भी वो रहता है, उसके तलाशी लेने और उसे गिरफ्तार करने, संपत्ति को जब्ती और कुर्क करने का अधिकार जो है वो किसके पास में होता है? ईडी के पास में होता है। इसके बाद में जो भी व्यक्ति इसके तहत अरेस्ट होने वाला है उसको अदालत में यह साबित करना होता है, मतलब वो खुद, खुद ही जो है वो ये साबित करता है कि उस पर लगे आरोप जो है वो बेबुनियाद है। Arvind Kejriwal को अरेस्ट किया गया है, लेकिन Arvind Kejriwal ही खुद ही इस चीज को साबित करेंगे कि मैं बेगुनाह हूँ, ठीक है। दूसरी बात, जेल में रहते हुए आरोपी के लिए खुद को निर्दोष साबित कर पाना आसान नहीं होता है, बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि वो तो एक चार दीवारी के अंदर बंद है। अब खुद के लिए सबूत जुटाना वो बहुत मुश्किल हो जाता है। इसके बाद में उदाहरण के लिए दिल्ली के आम आदमी पार्टी सरकार के ही दो पूर्व मंत्री मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन ऑलरेडी जेल के अंदर हैं। अन्य जो नेता हैं जैसे संजय सिंह की बात की जाए वो भी ऑलरेडी जो है वो जेल के अंदर है। मतलब Arvind Kejriwal, उनके कई साथी जो है वो ऑलरेडी जेल के अंदर है। तो ये बात तो तय है कि Arvind Kejriwal को अब जमानत जो है वो मिलना मुश्किल है।
और अब मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर सुनवाई के लिए जाएगा। ठीक है, तो ये सारा मामला मैंने आप लोग को समझाया है। अब बात यह है कि देश दो धड़ों के अंदर अभी बटा हुआ है, दो विचारधाराएं भारत के अंदर चल रही हैं और इसका पता लगता है जब हम लोग कमेंट सेक्शंस को देखते हैं, दो धड़ों के अंदर बटे हुए हैं कि क्या वाकई में भारत की डेमोक्रेसी खतरे में है, और कुछ लोग कहते हैं कि भारत की डेमोक्रेसी सुरक्षित है। अब इसका डिसीजन जो है वो तो जनता करती है कि आखिरकार डेमोक्रेसी, लोकतंत्र, लोगों से मिलकर बना हुआ तंत्र है, तो वो लोग डिसाइड करेंगे कि क्या उस तंत्र के ऊपर, उस सिस्टम के ऊपर कोई इफेक्ट पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है। ठीक है, तो ये हमने पूरा एनालिसिस जो है वो इस केस का किया है। आप लोग हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जुड़ सकते हैं। आपको कूपन कोड यूज करना है चैलेंज। वाकई में आप अपने जीवन के अंदर, अपनी लाइफ के अंदर बहुत कुछ हासिल करना चाहते हैं, बदलाव करना चाहते हैं, और ये मान के चलिए कि कुछ ना कुछ आपकी जिंदगी के अंदर ये कोर्स एड ऑन करेगा। थ्री फिफ्टी रुपीज के अंदर आपको 75 टेक्निक्स 75 डेज तक आप लोग को बताई गई हैं। बहुत मेहनत, मेहनत लगी इस कोर्स के अंदर, आप लोग जरूर एक बार इसे गो थ्रू होइएगा। ठीक है, चलिए आप लोग टेलीग्राम चैनल दीपक इंदौर ऑफिशियल से जरूर जुड़ जाइए। यहां पर कल से आप लोगों के लिए क्विज भी अवेलेबल होंगे, जहां पर कुछ क्वेश्चंस के आंसर आप लोग कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।